आप लोगों ने दया याचिका के बारे में सुना होगा, और जब दया याचिका की बात होती है, क्षमादान की बात होने लगती है, राष्ट्रपति साहब की बात होने लगती है, राज्यपाल साहब की बात होने लगती है, अनुच्छेद 21 की बात होने लगती है, अनुच्छेद 72 की बात होने लगती है, अनुच्छेद 161 की बात होने लगती है, और जो क्षमा करने की शक्तियां हैं उनकी बात होने लगती है कि क्षमादान करने की शक्ति किस किस के पास है। और मैं हमेशा कहता हूं आप लोगों से, इस तरह के टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं ना, तब भी मुझे लगता है कि दया याचिका के बारे में एक सामान्य जानकारी आपको रखनी चाहिए। कुछ समय पहले आप लोगों ने देखा होगा कि जो निर्भया के हत्यारे थे वो भी राष्ट्रपति साहब के सामने गए थे, क्षमा मांग रहे थे, दया याचिका उन्होंने भी डाली हुई थी। अभी क्यों चर्चा में है? अभी इसमें चर्चा इसलिए चर्चा में है क्योंकि आप देखेंगे कि हाल ही में एक निर्णय में सर्वोच्च न्यायालय ने बलवंत सिंह राजोआना की मौत की सजा को कम करने के लिए सरकार को निर्देश देने से इनकार कर दिया और इसके बजाय इसने सरकार को आवश्यकता पड़ने पर दया याचिका पर निर्णय लेने की अनुमति दी है। अब आप देखेंगे कि ये कौन है बलवंत सिंह राजोआना। तो आपको बता दूं कि बलवंत सिंह राजोआना को 1995 में पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री बेअंत सिंह की हत्या का दोषी ठहराया गया था। आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री बेअंत सिंह हैं, इनकी हत्या कर दी गई थी और दोषी किसे ठहराया गया ये आप लोग देखिए, बलवंत सिंह राजोआना का। और इसीलिए आप देखेंगे कि या दया याचिका अभी चर्चा में बनी हुई है। और याचिकाकर्ता ने तर्क दिया कि राज्य और भारत संघ 10 वर्ष से अधिक समय से लंबित या दया या दया याचिका पर निर्णय नहीं ले पाए हैं और इसलिए मृत्युदंड को आजीवन कारावास में बदल दिया जाना चाहिए। तो एक बार पहले आप लोग पंजाब को देख लीजिए, उसके बाद हम लोग दया याचिका के बारे में विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये पंजाब आपको देखने को मिलेगा और इसकी चंडीगढ़ क्या है राजधानी आपको देखने को मिलेगी। इसकी क्या है चंडीगढ़ राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर से लगती है। यहाँ अगर हम लोग देखें तो विधानसभा में आपको 117 सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं। 1 नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था और यहाँ का क्षेत्रफल देखें तो 50,362 वर्ग किलोमीटर में आपका पंजाब फैला हुआ है, ये आप लोग याद रखिएगा।
न्यायालय का अवलोकन। न्यायालय ने गृह मंत्रालय की इस निष्कर्ष का हवाला दिया कि अब दया याचिका पर फैसला राष्ट्रीय सुरक्षा से समझौता होगा। और न्यायालय ने कहा है कि दया याचिका पर फैसला टालने के मंत्रालय के फैसले की जांच करना न्यायालय के ऊपर नहीं है। और न्यायालय ने कहा है कि दया याचिका पर फैसला टालने का मंत्रालय का आह्वान वास्तव में याचिका याचिका को फिलहाल के लिए खारिज करने जैसा है। और एक याद रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय की बात हो रही है और जब सर्वोच्च न्यायालय की बात होती है तो आप सभी जानते हैं कि वो भी संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई है। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और आप देखते हैं इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनके सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है, ये आप लोग याद रखिएगा। अब बात आती है दया याचिका की। तो दया याचिका एक औपचारिक अनुरोध है। यह अनुरोध किसी ऐसे व्यक्ति जिसे मृत्युदंड या कारावास की सजा दी गई हो द्वारा राष्ट्रपति या और राज्यपाल से दया की मांग करते हुए किया जाता है। अब आप देखिए, किसी को मृत्युदंड दिया गया, किसी को कारावास की सजा दी गई है, आजीवन कारावास की सजा दी गई है, तो वो राष्ट्रपति साहब और राज्यपाल के पास दया लगा सकता है, दया याचिका कर सकता है, अनुरोध कर सकता है, एक तरह से आप कहिए। संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, कनाडा और भारत जैसे कई देशों में दया याचिका के विचार का पालन किया जाता है और सभी को जीने का मूल अधिकार प्राप्त है। इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत मौलिक अधिकार के रूप में भी वर्णित किया गया है। तो ये भी आर्टिकल 21 को भी आप लोग याद रखिएगा। संवैधानिक ढांचा, तो भारत में संवैधानिक ढांचे के अनुसार दया याचिका के लिए राष्ट्रपति से अनुरोध करना अंतिम संवैधानिक सहारा है। यानी कि अब आप देखिए कि कहीं कुछ ना बचा हो तभी आप देखते हैं कि किसके राष्ट्रपति साहब के पास जाता है कोई कि हमें माफ कर दीजिए, हमारी सजा को कम कर दीजिए। जब एक दोषी एक दोषी को कानून की अदालत द्वारा सजा सुनाई जाती है तो दोषी भारत के संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत, अनुच्छेद बहत्तर, आर्टिकल बहत्तर के तहत भारत के राष्ट्रपति को दया याचिका पेश कर सकता है। और इसी प्रकार भारत के संविधान के अनुच्छेद 161, आर्टिकल 161 के तहत राज्यों और राज्य राज्यों के राज्यपालों को क्षमा प्रदान करने की शक्ति दी गई है। ठीक है, ये दोनों आर्टिकल याद रखिएगा। अब अनुच्छेद अगर हम लोग बहत्तर को देखें तो राष्ट्रपति के पास किसी भी किसी भी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी भी व्यक्ति की सजा कम को कम को क्षमा करने, उसे रोकने, विराम देने या कम करने या सजा को निलंबित करने, परिहार करने की शक्ति होती है। ये किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास के होती है। और उन सभी मामलों में जहां सजा या सजा या फिर सजा कोर्ट मार्शल द्वारा दी गई हो, इसमें भी आप देखिए राष्ट्रपति साहब माफ कर सकते हैं।
उन सभी मामलों में जहाँ सजा या किसी या किसी ऐसे मामले से संबंधित किसी कानून के खिलाफ अपराध के लिए और जिस पर संघ की कार्यकारी शक्ति का विस्तार होता है, सभी मामलों में जहाँ मौत की सजा दी गई हो, इन सभी मामलों में राष्ट्रपति साहब क्षमा कर सकते हैं, उनके पास शक्ति होती है। और राज्यपाल की अगर हम लोग बात करें तो अनुच्छेद इकसठ क्या कहता है, एक सौ इकसठ, इसके तहत किसी राज्य के राज्यपाल के पास किसी मामले से संबंधित किसी भी कानून के खिलाफ किसी भी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी भी व्यक्ति की सजा को क्षमा, राहत देने, विराम या छूट देने या निलंबित करने या फिर परिहार करने या कम करने की शक्ति होगी और जिससे राज्य की शक्ति का विस्तार होता है। और आप देखेंगे 2021 में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि किसी राज्य का राज्यपाल मृत्युदंड की सजा वाले कैदियों को क्षमा कर सकता है, लेकिन वह न्यूनतम 14 साल की जेल काट चुका हो। यानी कि 2021 में सर्वोच्च न्यायालय क्या कह रहा है कि राज्य का राज्यपाल मृत्युदंड की, जिसे मृत्युदंड मिला हुआ है, उसकी भी सजा वाले कैदियों को भी क्षमा कर सकता है, लेकिन उसने अपनी, आप देखें कि जेल में उम्र कितनी काट ली हो, कितनी सजा काट ली हो, 14 साल की सजा काट ली हो। ठीक है, ये याद रखिएगा। और दया याचिका की दायर करने की प्रक्रिया क्या होती है? दया याचिका से निपटने के लिए कोई वैधानिक लिखित प्रक्रिया नहीं है, लेकिन व्यवहार में कानून की अदालत में सभी राहतों को समाप्त करने के बाद दोषी व्यक्ति या उसकी ओर से उसका रिश्तेदार रिश्तेदार राष्ट्रपति को लिखित याचिका प्रस्तुत कर सकता है और राष्ट्रपति की ओर से राष्ट्रपति सचिवालय द्वारा याचिका प्राप्त की जाती है और जिन्हें बाद में गृह मंत्रालय को उनकी टिप्पणियों और सिफारिशों के लिए भेज दिया जाता है। अब आप देखिए, एक तरह से आप लोग कह सकते हैं कि अंतिम रास्ता होता है किसी कैदी के पास, ये अंतिम रास्ता होता है। अगर उसे फांसी की सजा भी दी जा रही ना तो राष्ट्रपति के पास जाएगा और राष्ट्रपति भी अगर मना कर देते हैं तो उसका फांसी मिलना उसे, उसकी मृत्युदंड उसे पक्का है। दया याचिका दायर करने का आधार क्या है? तो दया का कार्य कैदी का अधिकार अधिकार नहीं है, वह इसका दावा नहीं कर सकता है। और क्षमा या दया या क्षमादान उसके स्वास्थ्य, शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य या उसकी पारिवारिक वित्तीय स्थितियों के आधार पर दी जाती है, क्योंकि वह रोजी रोटी का एकमात्र अर्जक है या नहीं है। और न्यायिक समीक्षा की बात करें इसमें तो एफरू सुधाकर और आंध्र प्रदेश सरकार 2006 और अन्य के मामलों में सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि अनुच्छेद बहत्तर और अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत राष्ट्रपति और राज्यपाल की क्षमा दान शक्ति न्यायिक समीक्षा के अधीन है और न्यायालय ने कुछ आधार निर्धारित किए किए जाने पर याचिकाकर्ता द्वारा यदि आदेश बेबुनियाद तरीके से पारित किया जाता है, यदि पारित आदेश दुर्भावनापूर्ण हो, यदि आदेश पूरी तरह से अप्रासंगिक विचारों के प्रभाव में पारित किया गया हो, अगर आदेश में मनमानी की भावना व्याप्त हो, इसकी न्यायिक समीक्षा भी हो सकती है।
अब आप देखिए दया याचिका से जुड़े कुछ अहम फैसले। मारू राम बनाम भारत संघ 1981 का मामला है। ये आप लोग मामले भी याद रखा करिएगा, इनसे भी डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेता है। कई बार आप लोग मुख्य परीक्षा में आंसर लिख रहे होते हैं, वहां भी इनका उपयोग कर सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि अनुच्छेद बहत्तर के तहत क्षमा देने की शक्ति का प्रयोग मंत्रिपरिषद की सलाह पर किया जाना चाहिए। यानी कि कहा ना आप लोगों को कि राष्ट्रपति के पास हमारे देखने के लिए शक्तियां होती हैं, लेकिन कहते हैं कि वो अपने हमारे यहाँ के राष्ट्रपति के पास इतनी शक्ति है कि वो अपने मन से खाना खा सकता है कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है। अब आप देखिए उसे इसमें भी क्षमा देने की शक्ति का प्रयोग भी मंत्रिपरिषद की सलाह पर किया जाना चाहिए। धनंजय चटर्जी बनाम पश्चिम बंगाल राज्य उन्नीस सौ चौरानवे में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि संविधान के अनुच्छेद बहत्तर और एक सौ इकसठ के तहत शक्ति का प्रयोग केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा किया जा सकता है, न कि राष्ट्रपति और राज्यपाल द्वारा। अब केहर सिंह बनाम भारत संघ क्या कह रहा है, ये उन्नीस सौ नवासी का केस है और सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति के दायरे की विस्तार पूर्वक जांच की थी और सर्वोच्च न्यायालय ने माना था कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर की न्यायिक शक्ति के तहत अपराध के लिए दोषी करार दिए गए व्यक्ति को राष्ट्रपति क्षमा या अर्थात दंडादेश का निलंबन, प्राणदंड, स्थगन, राहत और माफी प्रदान कर सकता है। और आप देखते हैं कि क्षमादान की शक्ति से संबंधित कुछ कीवर्ड हैं, ये भी देख लीजिए। क्षमा, इसमें आप देखिए इसमें दंड और बंदीकरण दोनों को हटा दिया जाता है या दोषी की सजा को दंड, दंडादेश या निर्हारताओं से पूर्णतः मुक्त कर दिया जाता है। लीजिए अब आप आजाद हैं। लघुकरण, तो इसमें दंड के स्वरूप में परिवर्तन करना शामिल है। उदाहरण के लिए मृत्युदंड को आजीवन कारावास और कठोर कारावास को साधारण कारावास में बदल देना। फिर आप देखते हैं कि एक शब्द आता है परिहार, इसमें आप देखिए दंड की अवधि को कम करना शामिल होता है। उदाहरण के लिए दो वर्ष के कारावास को एक वर्ष के कारावास में परिवर्तित कर देना। एक विराम होता है, इसके अंतर्गत किसी दोषी दोषी को प्राप्त मूल सजा के प्रावधान को किन्हीं विशेष परिस्थितियों में बदला बदलना शामिल है। उदाहरण के लिए महिला महिला की गर्भावस्था की अवधि के कारण सजा को परिवर्तित कर देना। एक आप देखिए प्री प्री विलंबन है, ये आप देखिए इसका अर्थ है अस्थायी समय के लिए किसी सजा विशेषकर मृत्युदंड के निष्पादन पर रोक लगाना है और इसका उद्देश्य दोषी को राष्ट्रपति से क्षमा या लघुकरण प्राप्त करने के लिए समय देना है। क्या है? समय देना है। अन्य देशों के प्रावधान अगर आप लोग देखें तो संयुक्त राज्य अमेरिका की अगर बात करें तो अमेरिका का संविधान महाभियोग के मामले मामलों को छोड़कर राष्ट्रपति को संघीय कानून के तहत अपराधों के लिए प्री प्री विलंबन अथवा क्षमादान करने की समान शक्तियां प्रदान करता है। हालांकि राज्य कानून के उल्लंघन के मामलों में यह इस शक्ति राज्य के संबंधित राज्यपाल को दी गई है।
यूनाइटेड किंगडम में देखें तो यूनाइटेड किंगडम में संवैधानिक राजा मंत्रिपरिषद की सलाह द्वारा अपराधों हेतु क्षमा या दंड विराम कर सकता है। वहीं अगर हम लोग कनाडा में देखें तो आपराधिक रिकॉर्ड अधिनियम के तहत राष्ट्रीय पेरोल बोर्ड ऐसी राहत देने हेतु अधिकृत है। तो ये अन्य देशों में क्षमादान के लिए क्या है, सक जो व्यवस्था है उसकी बात हो रही है, जो प्रावधान है उनकी बात हो रही है। तो मुझे लगता है एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास क्षमादान के बारे में, दया याचिका के बारे में आ चुकी होगी। और अब अगर क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे तो आप लोग उसका आंसर बहुत बेहतर तरीके से दे पाएंगे। ठीक है, आपका कोई सवाल हो, कोई सुझाव हो तो आप लोग नीचे भेज सकते हैं।